Hello everyone, welcome back. कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम UP polytechnic odd semester exam 2022 के टेंटेटिव डेट के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। जी हाँ डियर स्टूडेंट, जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि अगर एकेडमिक कैलेंडर की हम बात करें तो अभी तक हम लोगों के एग्ज़ाम की जो डेट थी वो आ जानी चाहिए थी, साथ ही साथ एडमिट कार्ड भी डाउनलोड हो जाना चाहिए था, लेकिन अभी एग्ज़ाम पर कोई भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी नहीं हो रहा है, जिसके कारण स्टूडेंट्स पे लगातार ये दबाव बन रहा है कि सर हमारा एग्ज़ाम कब होगा, हम सभी लोग प्रिपरेशन को कैसे करेंगे। अब देखो डियर स्टूडेंट्स, मेरे लिए कहना यह काफ़ी ज़्यादा आसान होता है कि स्टूडेंट्स आप टेंशन मत लीजिए, आप केवल पढ़ाई करिए, एग्जाम जब होना होगा तो होगा ही। मेरे लिए कह देना काफ़ी आसान है, लेकिन वो स्टूडेंट्स जो पॉलिटेक्निक कर रहे हैं, कहीं ना कहीं जब तक एग्ज़ाम का कोई फिक्स शेड्यूल जारी नहीं होता है, जब तक कुछ टेंटेटिव डेट हमें नहीं पता होती है कि हमारा एग्ज़ाम कब तक हो जाता है या होने की चांसेस हैं, तब तक पढ़ाई में कुछ खास मन नहीं लगता है। मैं आपकी सिचुएशन समझ सकता हूँ। खासकर हमारे जो फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं उनके माइंड में लगातार डाउट चल रहा होगा कि एग्ज़ाम कैसा होगा, कब से होगा, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। इस बीच आप सभी लोगों के लिए वीडियो लेकर के आया हूँ। ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। डियर स्टूडेंट, सबसे पहले हम आपको बता दें कि आपका जो एग्ज़ाम है ना, अब 2022 में नहीं होने वाला है। आपका जो एग्ज़ाम होगा डियर स्टूडेंट्स, अब वो 2023 में होगा। मतलब इस वर्ष तो आपका एग्ज़ाम होने से रहा, इस वर्ष आपका एग्ज़ाम होने वाला नहीं है। अब बात होती है कि सर नेक्स्ट ईयर हमारा एग्ज़ाम होगा, अगले साल से हमारा एग्ज़ाम होगा, तो वो अगले साल कब होगा? क्या अगले साल दिसंबर में जाएगा क्या? नहीं, बात को सुनिए डियर स्टूडेंट्स, अगर हम एग्जामिनेशन फॉर्म की बात करें, दो तीन चीज़ें हैं जो हमें ध्यान में रखते हुए टेंटेटिव डेट को डिसाइड करना होता है। पहली चीज़ है एग्जामिनेशन डेट, दूसरी चीज़ जो होती है डियर स्टूडेंट्स वो सिलेबस होता है, ठीक है, कि सिलेबस कहाँ तक कंप्लीट हुआ है, सिलेबस कंप्लीट हुआ है या नहीं कंप्लीट हुआ है। तो डियर स्टूडेंट्स आपको बताएं कि सिलेबस को कंप्लीट करने के लिए यूपीबीटी के अकॉर्डिंग मिनिमम 90 डेज का टाइम मिलना चाहिए, कम से कम 90 दिन क्लासें चलनी चाहिए। लेकिन ज़रा आप ये सोचो कि जो हमारे फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं उनका तो अभी तक एडमिशन ही चल रहा था, तो अभी उनकी क्लास ज़्यादा से ज़्यादा दो महीने चली होगी, तो कहाँ से हम उनका एग्ज़ाम ले सकते हैं, नहीं ले सकते। तो पहली बात तो ये हो गई कि सिलेबस। और अगर आपको याद हो तभी एक प्रीवियस वीडियो के माध्यम से मैंने आप सभी लोगों से ये जानने का प्रयास किया था कि आपके यहाँ सिलेबस की क्या कंडीशन है। आपके बताऊंगा अभी टेंटेटिव डेट क्या है, आपका एग्जाम कब तक हो सकता है। मेरी बात को ध्यान सुनिएगा, जो भी इंफॉर्मेशन दूंगा वो कहीं ना कहीं सही होगी और उसी के अकॉर्डिंग आप सभी लोगों को आगे की प्रोसेस को आपको कंप्लीट भी करना है।
तो वहाँ जब मैंने आपसे जानने का प्रयास किया था कि सर आपके यहाँ के सिलेबस की क्या सिचुएशन है, तो majority of students comment section में यही बता रहे थे कि सर हमारे यहाँ सिलेबस अभी कंप्लीट नहीं है, इनकम्प्लीट है। एक max to max one or two comment मुझे ऐसा देखने के लिए मिला था जिसमें लोग कह रहे थे कि हमारे यहाँ सिलेबस कंप्लीट है, बाकी मेजॉरिटी में सब जगह पर कहीं पर बोला जा रहा है कि 50% सिलेबस कंप्लीट है, कहीं 70% है, कहीं 75% है, कहीं 80% है। ओवरऑल इससे हमारा जो निष्कर्ष निकलता है, जो हम कंक्लूजन पे आते हैं, वही हम ये पहली बात, अगर हम सिलेबस की बात करें तो सिलेबस जो है डियर स्टूडेंट्स अभी कंप्लीट नहीं है, अभी इनकम्प्लीट है लगभग लगभग सभी पॉलिटेक्निक कॉलेज में। तो इसका मतलब ये है कि दिसंबर में तो एग्जाम नहीं लिया जा सकता है। अगली बात हम ये बात, बात करते हैं डियर स्टूडेंट कि सिलेबस के बाद एग्जामिनेशन डेट जो होती है वो कब हमारी आती है, एग्जामिनेशन डेट कब है, पुरानी डेट क्या थी और अब हमारी डेट क्या होनी चाहिए। तो प्रीवियस एग्जामिनेशन डेट की अगर डियर स्टूडेंट्स हम लोग बात करें तो अगर आपको याद हो तो वहां पर दिसंबर में आप सभी लोगों के एग्जाम की डेट, अ, डिसाइड करी गई थी, लेकिन अभी, अभी डियर स्टूडेंट्स दिसंबर में एग्जाम कराने का कोई चांस नहीं है, सिलेबस कंप्लीट नहीं है, इसलिए अभी एग्जाम नहीं कराया जा सकता है। दूसरा जो होता है डियर स्टूडेंट्स वो हो जाता है एग्जामिनेशन फॉर्म। ध्यान दो, एग्जामिनेशन फॉर्म, पहले एग्जामिनेशन फॉर्म भराया जाएगा, उसके बाद एडमिट कार्ड जारी होगा, ध्यान दो एडमिट कार्ड जारी होगा, और साथ ही साथ एक सप्ताह पहले आपका टाइम टेबल भी आएगा, एग्जाम का टाइम टेबल भी आएगा। तो अब मुझे जरा ध्यान से सुन करके बताइए कि सर आज फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर है, फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर है, तो आज से ही अगर कोई नोटिफिकेशन जारी हो जाए और कहा जाए कल से एग्जामिनेशन फॉर्म भरना शुरू कर दीजिए, तब भी इन सारी प्रोसेस को कंप्लीट करने में कम से कम पंद्रह दिन लग जाएगा। इसका मतलब यह है कि दिसंबर में एग्जाम नहीं होंगे, ऑड सेमेस्टर के एग्जाम दिसंबर में होने वाले नहीं हैं। अब आप ये कहेंगे सर कि जब दिसंबर में नहीं होंगे तो कब होंगे? तो डियर स्टूडेंट्स आपके एग्जाम की जो टेंटेटिव डेट है, ठीक है, टेंटेटिव का मतलब होता है संभावित तिथि जो है जब आपका एग्जाम हो सकता है, वो एग्जाम है डियर स्टूडेंट्स जनवरी में, और वो जनवरी 2023 की बात हो रही है, मतलब इस वर्ष आपका एग्जाम नहीं होने वाला है। और सूत्रों के मुताबिक जो मुझे जानकारी मिली है उसके हिसाब से जनवरी के लास्ट वीक में आपका ऑड सेमेस्टर का एग्जाम होगा। तो इस बात को आपको ध्यान में रखते हुए डियर स्टूडेंट्स अपनी प्रिपरेशन को कंटिन्यू रखना है, ये चीज़ आप सभी लोग ध्यान रखेंगे। तो ये ओवरऑल कंक्लूजन करके मैंने लॉजिकली भी आपको बताया, साथ ही साथ जो मुझे जानकारी मिली है बातचीत करके पॉलिटेक्निक के जो टीचर्स हैं उनसे या जो भी हमारे जानने वाले हैं उन सबसे निष्कर्ष यही निकला है कि आप सभी लोगों का जो एग्ज़ाम है वो जनवरी के लास्ट वीक में होगा। उसके पहले जो सिलेबस की प्रोसेस है वो भी कंप्लीट हो जाएगी। एग्जामिनेशन डेट अर्थात एग्जामिनेशन फॉर्म से रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन है वो सारी चीज़ें कंप्लीट करा करके जनवरी के लास्ट वीक में आपके एग्ज़ाम को करवाने की आ, करवाने का प्रयास रहेगा। उसके पहले एग्ज़ाम होगा, इसका मतलब बहुत ही कम चांस है। लेकिन डियर स्टूडेंट्स, अगर आप इसको ज़रा सोचो तो आज फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर है, आपके पास पंद्रह जनवरी तक के लिए केवल और केवल एक महीने का समय बचा हुआ है, क्योंकि आप सभी लोगों का वहां पर प्रैक्टिकल भी होना है। हाँ, एक इंपॉर्टेंट बात ये भी आती है कि सर हम लोगों का जो प्रैक्टिकल होगा वो प्रैक्टिकल एग्जाम के पहले होगा या एग्जाम के बाद में होगा। तो डियर स्टूडेंट्स, अभी तक का जो एकेडमिक कैलेंडर जारी हुआ है उसके हिसाब से आप सभी लोग ये ध्यान रखिएगा कि बिफोर एग्जाम होगा। मतलब जो आपकी सैद्धांतिक परीक्षाएं होती हैं, जो लिखित परीक्षा होती है, लिखित परीक्षा के पहले कौन सा एग्जाम होगा, प्रैक्टिकल एग्जाम होगा। तो अगर जनवरी के लास्ट वीक में आपका एग्जाम स्टार्ट होना होगा तो उसके पहले ही आपके प्रैक्टिकल एग्जाम भी होंगे, तो 15 जनवरी से आपके प्रैक्टिकल एग्जाम स्टार्ट हो सकते हैं। तो ओवरऑल अगर हम बात करें पढ़ाई करने की, अपनी प्रिपरेशन करने की, तो अपनी प्रिपरेशन करने के लिए हमारे पास ज़्यादा समय नहीं बचा हुआ है, एक महीने का केवल समय बचा हुआ है। इस एक महीने में हमें बेहतर तरीके से अपनी प्रिपरेशन करनी है, जितना बेहतर से बेहतर हो सके। खासकर हमारे जो फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं उन्हें हम ये सलाह देना चाहेंगे डियर स्टूडेंट्स, कहीं पर भी किसी प्रकार की कोई बैक नहीं लगनी चाहिए। बाकी थर्ड सेमेस्टर या फिफ्थ सेमेस्टर के स्टूडेंट देख रहे हैं तो आप लोग समझदार हो चुके हैं कि एक बार बैक लगती है तो लगातार बर्डन बढ़ता चला जाता है और कहीं ना कहीं आपके डिप्लोमा में वो प्रॉब्लम क्रिएट कराने लगता है। इसीलिए एक महीना बचा हुआ है, इस महीने कमर कस करके खूब अच्छे से हमारे साथ प्रिपरेशन करिए। आपकी मैं हर प्रकार से हेल्प करने का प्रयास कर रहा हूं। आपके अपने इसी चैनल DD Mathematical Solution पर अप्लाइड मैथ फर्स्ट और अप्लाइड मैथ थर्ड की मैंने स्पेशल क्लास अनाउंस कर दी है और उसके एक दो लेक्चर हो भी चुके हैं, जिसमें मैंने आप सभी लोगों को ये बताया है डियर स्टूडेंट्स कि आपको ज़्यादा डिटेल में ना पढ़ा करके हम उन उन टॉपिक को कवर करके दिखाएंगे जिनसे आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। दो दो क्लास अभी हुई है। अगर आप सभी लोगों ने अभी स्पेशल क्लास को ज्वाइन नहीं किया है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक रहेगा, उसको जाकर के पुरानी क्लास को देख करके आगे से आप सभी लोग कंटिन्यू रहिए। उसमें कोई बाउंडेशन नहीं है, कोई फीस चार्ज नहीं है। अगर आप उतने लेक्चर को देखते हो तो कम से कम आपके मैथ्स में तो किसी प्रकार की कोई बैक नहीं लगेगी, ये मेरी गारंटी है। आई होप डियर स्टूडेंट्स ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए हेल्पफुल होगा। आपको ये आइडिया लगा होगा कि आप सभी लोगों का एग्जाम कब हो सकता है।
मैं यह वीडियो इसीलिए बनाया क्योंकि आपके माइंड में डाउट था। हमारे लिए किसी टीचर के लिए कह देना आसान होता है कि टेंशन मत लीजिए, लेकिन जिसको उस तरीके उस चीज़ की पढ़ाई करनी है, उसको उस चीज़ की प्रिपरेशन करनी है, उसके दिमाग में ये बातें चलती रहती हैं। सो मैंने ये वीडियो बनाना आप सभी लोगों के लिए उचित समझा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, हेल्पफुल लगा है, तो वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट सेक्शन में प्यारा सा कमेंट करिएगा और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करके उनको स्पेशल क्लास में ज्वाइन होने के लिए प्रेरित करिएगा। और डियर स्टूडेंट्स, अगर आप सभी लोगों ने अभी तक अपने टेलीग्राम चैनल को नहीं ज्वाइन किया है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको अपना टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, उसको भी जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। बाकी डियर स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए शानदार रहिए और पढ़ते रहिए।